हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और खुश होंगे। तो अभी है मॉर्निंग का टाइम, तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और मैं यहाँ पे आ गई हूँ किचन में और आज बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी बनने वाली है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए एक पैन लेंगे, इसमें डालेंगे घी। इसके साथ यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ सेवैयाँ। ये पतली वाली सेवैयाँ, ये ऑलरेडी रोस्टेड है, मतलब भुना हुआ है, फिर भी हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसे चलाते हुए भूनेंगे एक मिनट के लिए सिर्फ, इसे ज़्यादा नहीं भूनना है। और जो यहाँ पे देख रहा है लंबा लंबा है, उसको मैं थोड़ा थोड़ा करके स्पैचुला से तोड़ भी रही हूँ। तो सिर्फ एक मिनट के लिए मैंने इसे अच्छे से भून लिया। इसमें ऐड करेंगे हाफ कप चीनी और इसको इस तरीके से फैला देंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और इसमें ऐड करेंगे हाफ कप पानी। इन दोनों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से मिक्स करते हुए हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। तो यहाँ पे आराम से गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे चलाते हुए हम चीनी को भी मेल्ट कर लेंगे और इसे पका भी लेंगे, दोनों काम एक साथ हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसे मिक्स करना और पानी ज़्यादा ऐड नहीं करना, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो चीनी ऐड किया है इससे ऑलरेडी जो है ना पानी मतलब बनने वाला है, चाशनी बनने वाला है। तो इसे इस तरीके से चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसे पकाना है और फाइनली ये अच्छे से सोक हो गया। इसके अंदर के जो पानी था ना वो अच्छे से सोक हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और यहाँ पे इसको साइड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसे साइड कर लिया, एकदम अच्छा सा ठीक सा हो गया है ये, लेकिन अभी गर्म है। तो यहाँ पे गर्म में ही इसे क्या करेंगे, एक बोल में थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। एक जैसा शेप का बोल लेना है और इसमें थोड़ा सा घी लगा लिया है मैंने। तो यहाँ पे इस तरीके से फटाफट डालना है और डालने के बाद एक स्पून लेंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे सेंटर में थोड़ा सा होल करेंगे और इस तरीके से हम इसे फैला देंगे। सबको एक जैसा करके हम दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। अगर आप फ्रीजर में रखना चाहते हो तो हाफ एन आवर के लिए रख दोगे तो अभी आपकी ये जो है ना बन के तैयार हो जाएगी, मतलब एक एकदम अच्छे से ये सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे इस तरीके से सबको मैंने फटाफट कर लिया है और अगर आप फटाफट नहीं करोगे तो ये ठंडा हो जाएगा, तो ये अपने तरीके का शेप ले लेगा। इसलिए अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे और इधर मैं तैयार कर रही हूँ, उसके अंदर जाएगा स्टफिंग। तो इसके लिए एक बोल में डालेंगे दो चम्मच कोकोनट का पाउडर, इसके साथ एक चम्मच पिसी हुई चीनी, दो चम्मच मिल्क पाउडर और तीन से चार चम्मच मिल्क ऐड करके इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो अच्छे से सबको मिक्स कर लेना है। दूध आप पहले थोड़ा सा ही डालें, अगर आपको ज़्यादा लगे, ज़रूरत पड़े दूध की तभी आप ऐड करें। एक बार सारा दूध मत डालें, दो चम्मच डाल के पहले मिक्स करें, फिर बाद में भी आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे इसे निकाल लिया है हाफ एन आवर के बाद रेफ्रिजरेटर से और एक प्लेट में अब हम इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कितना सुंदर मेरा जो है ना चिड़िया का घोंसला बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही स्पेशल ये sweets है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना मेरी ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। तो फाइनली सब में मैंने स्टफिंग डाल दिया, इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। लुक एट दिस, मेरी अमेजिंग रेसिपी बनके तैयार है। Bye bye, take care.